नमस्कार दोस्तों, आपके YouTube channel target with मानवी में आप लोगों का स्वागत है। यहाँ पे एक स्पेशल वैकेंसी निकल के आई है SSB head constable minister की निकल के आई है। यहाँ पे हम आप लोगों को बताएंगे कि selection process क्या होगा, किस किस स्टेज में एग्ज़ाम होगा, क्या age limit रहने वाली है, eligibility criteria, क्या सैलरी रहेगी, पूरी वैकेंसी और कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, ऑनलाइन मोड होगा, ऑफलाइन मोड एग्ज़ाम होगा, ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करते हैं, उससे पहले हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ही ना भूलें। तो यहाँ पे यहाँ पे हम लोग को सबसे पहले आप लोगों को क्लियर कर दे रहे हैं कि जो आपका एग्ज़ाम हो रहा है, जो ये फॉर्म जो है वो ऑनलाइन होना स्टार्ट कब से हुए हैं, वो ऑनलाइन होना आपके एग्ज़ाम, ये जो फॉर्म है एसएसबी के, वो आज से, मतलब आज से चौबीस सात दो हज़ार इक्कीस से आपके फॉर्म जो है ऑनलाइन होना स्टार्ट हो गए हैं। मतलब कि आज से आपका जो ये फॉर्म है SSB head constable का ऑनलाइन होना स्टार्ट हो गया है। तो सबसे पहले इसमें बता देते हैं आप लोगों को कि पोस्ट कितनी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की यूआर की 47 पोस्ट हैं, ईडब्ल्यूएस की 11 पोस्ट हैं, ओबीसी की 26 पोस्ट हैं, एससी की 21 पोस्ट हैं, एसटी की 10 पोस्ट हैं, टोटल 115 पोस्ट हैं, मतलब कि टोटल 115 पोस्ट हैं। तो सब हम आप अभी सब पूरा क्लियर कर देंगे कि इसका selection process रहेगा, ए वन बाई वन हर एक चीज़ क्लियर कर देंगे, कैसे फॉर्म भरा जाए। यहाँ पे पे स्केल सैलरी आप दे सकते हैं। तो लेवल फोर तक आपकी ट्वेंटी, मतलब स्टार्टिंग होगी twenty five thousand five hundred से, फिर लेवल फोर तक आपकी हो जाएगी eighty one thousand one hundred तक हो जाएगी पर मंथ। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कौन कौन से लोग फॉर्म भर सकते हैं। तो यहाँ पे हम आप बता दें कि कौन कौन से लोग फॉर्म भर सकते हैं। तो जिन छात्रों ने भी वो इंटर पास कर लिया है, ट्वेल्थ जिन छात्रों ने भी क्लियर कर दिया है, वो सभी छात्र भी क्या इस फॉर्म पे एलिजिबल हैं। मतलब ट्वेल्थ जिन छात्रों ने भी एग्ज़ाम पास कर लिया है, वो सभी फॉर्म, वो सभी छात्र इस फॉर्म को भर सकते हैं। age limit आपकी क्या रहने वाली है, eighteen to twenty five years. अगर आप अठारह से पच्चीस साल तक के बीच में हैं तो आप फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप अट्ठारह के हैं और पच्चीस तक हैं तो आप फॉर्म भर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम आप लोगों को क्लियर कर देंगे कि क्या क्या कौन कौन सी स्टेज में स्टेज में आपके क्या क्या होगा। तो सबसे पहले फर्स्ट स्टेज जो होगी वो आपका selection process में वो आपका सबसे पहले होगा पीईटी होगा। सबसे पहले होगा पीईटी, फिर आपका होगा पीएसटी। पहले आपका selection process में क्या हो जाएगा, पीईटी होगा। तो पीईटी में क्या क्या लिया जाएगा, पीईटी होगा, फिर पीएसटी होगा। तो पीईटी में आपका सबसे पहले जो होगी वो रेस होगी। सबसे पहले रेस होगी तो मेल कैंडिडेट के लिए 1.6 किलोमीटर इन 6 मिनट्स 30 सेकेंड, मतलब कि 1600 किलोमीटर आपको 6 मिनट 30 सेकंड में निकालने हैं। और फीमेल कैंडिडेट के लिए आपको 800 मीटर रेस निकालनी है, चार मिनट में निकालनी है। कौन से? चार मिनट में निकालनी है। अगर आप ये क्लियर कर देते हैं तो उसके बाद में आपका पीएसटी होगा। तो पीएसटी में क्या होगा, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं पीएसटी में आपका जो होगा the candidate who qualify in PET, मतलब आप जो पीईटी क्वालिफाइड कर देते हैं will have to undergo PST, मतलब आप पीएसटी में आप फिर आपका पीएसटी होगा। Candidate including ex serviceman not the meeting the minimum height and chest, तो इसमें आपका सब फिर चेक किया जाएगा हाइट, जो तो हाइट आपकी क्या रहने वाली, हाइट उन मेल कैंडिडेट के लिए 165 सेंटीमीटर, अगर वन, 165 सेंटीमीटर हाइट ली जाएगी मेल कैंडिडेट के लिए, फीमेल कैंडिडेट के लिए 155 सेंटीमीटर हाइट ली जाएगी, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं कितनी कम हाइट ली जा रही है, तो सभी छात्र जहां तक इसमें एलिजिबल रहेंगे, जिसकी कम हाइट है वो भी एलिजिबल हो जाएंगे। तो आपकी हाइट होगी, उसके बाद में आपका जो चेस्ट लिया जाएगा, चेस्ट लिया जाएगा, उसके बाद में आपका फिर जो होगा, फिर जो फर्स्ट स्टेज में, फिर आपकी जो सेकंड स्टेज होगी उसमें written exam होगा। जो written exam होगा वो आपका, जो written exam होगा वो आपका जो होगा वो ऑफलाइन मोड होगा। कैसा होगा? ऑफलाइन मोड होगा। आ और ऑफलाइन मोड होगा। इसमें इसमें क्वेश्चंस आएंगे, 25 क्वेश्चन मैथ के आएंगे, 25 क्वेश्चन रीजनिंग के आएंगे, 25 क्वेश्चन जीएस के आएंगे और 25 क्वेश्चन जो आएंगे वो इंग्लिश, इंग्लिश और हिंदी में ऑप्शन होगा। जो लोग इंग्लिश लेना चाहें वो इंग्लिश ले सकते हैं, जो हिंदी लेना चाहें हिंदी। टोटल आपके 100 क्वेश्चंस आएंगे, टोटल आपके 100 क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप written exam होगा उसमें आपको 50% मार्क्स लाना ज़रूरी है। अगर आप 50% मार्क्स ले आते हैं तो उसके बाद में जो ए, स्किल टेस्ट होगा, उसके बाद में आपका स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट में आपको क्या लिया जाएगा, स्किल टेस्ट में आपको जो ली जाएगी वो टाइपिंग ली जाएगी, वो टाइपिंग ली जाएगी वो 35 वर्ड पर मिनट लिया जाएगा इंग्लिश में और 35 वर्ड पर मिनट आपको हिंदी में लिया जाएगा। तो उसके बाद में आपका क्या होगा, टाइपिंग होगी। जब आप टाइपिंग भी में क्लियर कर देते हैं उसके बाद में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और मेडिकल होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और मेडिकल होगा। जब ये फिफ्थ फोर्थ स्टेज भी आप अगर क्वालिफाइड कर देते हैं तो उसके बाद में आपको एक ओवरऑल मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी, मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। फिर मेरिट लिस्ट के हिसाब से आपको बुलाया जाएगा। अगर आप उस मेरिट लिस्ट में आते हैं तो आप इस प्रोसेस में क्लियर हो जाते हैं, SSB head constable की आपको पोस्ट मिल जाती है। तो आप लोगों ने देखा किस किस स्टेज में होगा। एक बार आप एक बार फिर से हम आपको जल्द से जल्द रिमाइंड करा देते हैं। सबसे पहले आपको क्या है, age limit आपकी होनी चाहिए एट, एटीन से ट्वेंटी फाइव में। आप अगर ट्वेल्थ पास की हो तो फॉर्म भर सकते हो। और selection process को रह गया तो सबसे selection process में सबसे पहले आपका पीईटी होगा, फिर P A, P S T होगा, फिर written exam होगा, फिर मेडिकल होगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो पीईटी में आपकी जो होगी वो रेस होगी, वो 1600 किलोमीटर इन छः सिक्स मिनट में होगी और फिर फीमेल कैंडिडेट के लिए eight eight hundred metre in four minute में ली जाएगी। उसके बाद में आपका जो written exam होगा उसके चार स्टेज होंगे, मतलब कि रीजनिंग आएगी, इंग्लिश आएगी, मैथ आएगी, जीएस आएगी। इंग्लिश और हिंदी में ऑप्शन होगा, twenty five twenty five question आएंगे, मतलब हंड्रेड क्वेश्चन ओवरऑल आएंगे, ठीक है। अगर ये स्टेज भी क्वालिफाइड कर देते हैं तो आपका फिर स्किल टेस्ट होगा, उसमें टाइपिंग ली जाएगी। टाइपिंग आपकी जो होगी वो थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट होगी इंग्लिश की और थर्टी फाइव वर्ड मिनट हिंदी की, जो आप चूज़ करना चाहें, ठीक है। तो आपको पूरी हम हम पूरी मैंने इन्फॉर्मेशन दे दी थी, दे दी है। अगर कोई भी और भी कोई क्वेरी है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम आपकी क्वेरी को सॉल्व करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दें, सब्सक्राइब करें और लाइक करना बिल्कुल ही ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।